प्रदेश में ठंड का सितम जारी है। इसी बीच अंबिकापुर जिले में भी ठंड के चलते जिला प्रशासन हाई अलर्ट पर है। प्रशासन ने ठंड से बचाव के लिए अलग अलग अलाव जलाने के निर्देश दिए हैं। आपको बता दें कि जिले में पिछले कुछ दिनों से लगातार तापमान में गिरावट देखने को मिल रही है, जिसके चलते जनजीवन प्रभावित हुआ है। ठंड से निपटने की तैयारियों का जायजा लेने के लिए जिला कलेक्टर ने देर शाम रात शहर का औचक निरीक्षण किया। नर्मदापुरम में सर्दी का सितम जारी है। यहाँ तापमान में गिरावट के चलते लोगों को खासी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। बच्चों से लेकर बुजुर्गों को ठंड के चलते परेशानी हो रही है। छत्तीसगढ़ के कई जिले इस समय शीतलहर की चपेट में हैं। प्रदेश के बिलासपुर जिले में न्यूनतम तापमान 8 डिग्री तक दर्ज किया गया है। जिले में कोहरे की चादर भी देखने को मिल रही है। बढ़ती ठंड के चलते जनजीवन प्रभावित हुआ। यहाँ बेघर परिवार सड़क पर सोने को मजबूर है। प्रशासन की तरफ से ठंड से बचने का कोई भी इंतजाम नहीं किया गया है।